तो हेलो फ्रेंड्स जैसे आप देखे हैं आज हमारा क्लास चल रहा है डबल पावर ऐसी का जैसे के अभी मार्केट में बहुत सारे ऐसे हैंडशेट्स आ रहे हैं जिसमें एक से ज्यादा पावर ऐसी लगेंगे जैसे यहां पे देख सकते हैं 6150 हो गया 6150L हो गया PM660 हो या PM 8150, 7150A इस तरह के काफी सारे अलग-अलग models में आ रहे हैं 8150, 8150A, B, C मतलब पावर ऐसी बढ़ते जा रहे हैं तो बढ़ रहे हैं तो हो क्या रहा है कि मुवाइल में मतलब लोड ज्यादा गिरने पर CPU damage हो जाएगा RAM damage हो जाएगा, immense damage हो जाएगा या पावर ऐसी पे ज्या लोड पड़ेगा, आप game भी खेल रहे हो, आप camera भी चला रहे हो, आप ऐसे से game इंस्टाल कर लेते, इस तरह के application इंस्टाल कर लेते, अपन के CPU पे RAM पे लोड ज्यादा होने से, phone hang on logo हो जाता, आपका stuck हो जाता, slow चलता, तो इसके लिए ये लोग क्या करते हैं, circuit को improve करते र आ रहे हैं, ताकि महिंगा mobile, जितना महिंगा mobile होगा, उतनी ज्यादा IC होगी, उतना अच्छा service देंगे, उतना अच्छा आपको circuit देखने को मिलेगा, अब यहाँ पर coil जो है, किसी में 10 coil दिख रहे हैं, यहाँ पर थोड़ा सा बताओ, जेख सकते हैं, इतने सारे coil हैं, यह उसका काम क्या है, अब हम यहाँ पर double power का concept बनाएं, तो यह जो आपन यहाँ पर draw करें, यहाँ पर, तो एक बार बताओ, live सामने करें के पहले से करके थे, live draw करें ना अपन, आप सब भी करें, थोड़ा बताओ, आपका draw भी, देखो, यह समझ में आया कि खाली copy कर लिए, सम समझ में आया, अभी एक और power का बना सकते हैं, इधर आप, आपका नाम क्या है, नितेश, अभी आप dual power concept समझेए, तो यह copy करें के सारा बोल सकते हैं, किदर क्या आ रहा है, यह सुरू के point से, इंके point तक बता से, पुरा लिखें ना अपन, पुरा, copy तो नहीं कर लिए, समझ नहीं important है भई, ठीक है, इससे पहले हम animation में भी देखें, ड्रा करके वैसा भी बताए, फिर हाथ से उतारने का concept यह है, कि जब हाथ से जो चीज़ें उतारते हो, दिमाग तक पहुंच जाती, समझे हैं, और जो एक बार दिमाग में बैढ़ गया, तो आप easily repair कर सकते हैं, नह से दोनों IC यहां बंद हो जाएंगे, फिर आप समझेंगे कि कौन सा IC सही है, कौन सा गलत है, ठीक है, इस तरफ बता ना, मैं यह लोग को बता देता हूं, मालूम है ना यह, मालूम है, किता सप्लाई बनना यह भी मालूम है, और यही सप्लाई बनके, इस IC को मिलेगा, तब जाएंगे एक्टिवेट होगी, इसका नाम तो आप लोगों को तो मालूम है ना, वीडियो में धोड़ा हैट कर देंगे, क्या बोलते हैं, इतना सब कुछ दे रहे हैं, चलिए, दो पावर यहां पे है, एक पावर का नाम क्या है वहीं, PM660, और दूसरा, PM660L, यह तो PM660 660L का हम आज देख रहे हैं, और कल भी देखे थे हैं, अपन ने, Note 7 Pro का, 6150L, 6150 का, वो भी कल बनाये थे, एक में 10 कोईल मिले थे, एक में 6 कोईल मिले थे, उससे पहले एक और बनाये थे, जिसमें 6 कोईल का सरकिट था, 8937 का, मतलब इसको मिला कि कितने पावर हो गए अभी प्रिया टेक भी बताएंगे, टोडल 4 पावर का कंसेप्ट समझेंगे आप दो, तो इतने में तो समझ में आना चाहिए, समझ में आरा आपको, ऐसा उतार दिये, तो यह पहले से तो नहीं उतारे ना, एक एक चीज अपन यहां पे लाइफ ड्रॉ करें अपन, लाइफ करें आप भी कर सकते ना इसा, ठीक है, तो यहां पे सारा चीज है, तो सबसे पहले हमारा काम क्या है, चार्जर इन करना है, क्या करेंगे, चार्जर इंपुट करेंगे, जो भी आपका ही एंपेर का दो इंपेर का चार्जर लगा रहे आप, तो चार्जिंग में आपके पांच है जो के वीबस डीम डीपी ओटीजी की लाइन यहाने हमारी उन्ती लाइन बोलेंगे इसको ओटीजी या यूएजबी आईडी तुसरा नाम क्या है उसके बाद है ग्रॉंड पिन उनसा है यहां से पांस वोड निकल करके आपका में पावर एसी में जाएगा किसी-किसी में OVP IC रहेगा जिसमें नहीं रहेगा तो वो DC to DC के अंदर ही OVP सरकिट रहेगा उसका तो बायर लगाने की जरौत नहीं है समझे जब अंदर ही आप लॉक डाल दिये तो बायर शेक्टरी गाट को थेराने का जरौत नहीं रहे तो लॉक डाल दिये गेट को शेक्रीटर सबसे पहले हमारा सप्लाई बनेगा यहां पर पांच वोल्ट PMID के पास PMID या फिर UMID के नाम से या MID के नाम से देखने को मिलेगा आपको अलग अलग नाम से और यह जो केपेशिटर दिख रहा है आपको यहां पर अगर से वोल्टेज बस आउट होकर रुग गया तो समझ कि हमारा वल्टेज यहां से इनो करके वहां पर आईसी तक पहुंच चुका है और यह व्ल्टेज को यूज करके दूसरे सर्किट में दूसरे सर्किट में पांच वल्ट आया ना यहां पर यही पांच वोल्ट से प्लेश टॉच लैट जलाएंगे क्या एलिटी बोलते ना यही वह पांच वोल्ड से सेकेंडरी चार्जिंग इसी पांच चार्जिंग इसी को इंपुट चाहिए ना वीबस का तो किसी में यहां से देंगे वीबस किसी में यहां से लंबा जा रहा है दूर जा रहा है तो क्या करेंगे कहां से ले लेंगे वह क्योंकि पहले यह एक्ट चार्जिंग में SMB जो हमारी IC है वो कॉलकम बेस्ट इसने क्विक चार्जिंग टर्बो चार्जिंग फाक चार्जिंग के लिए बनाए और वो SMB IC कॉलकम ने बनाया उपर कॉलकम लिखा रहेगा लेकिन मीडियाटेक के बहुत सारे यूज करते हैं मैं बताता हूं आपको एक तो हो गया यहां पर यह तो PMID बनने के बाद सबसे पहले हम और हमारा वोल्टेज जन्रेट होगा वीपी एच वूल्टेज तो वीपी छेसे आउट होगा एक तो वापस इसी में आजाय है कि विट VBAT पे voltage देना है तो VBAT पे voltage वो बैट्री लगाने के बाद देगा आईटे लेन से शेंज से शेंज करेगा उसके बाद voltage को drop देगा वापस drive करके बैटरी पे आएगा उसके बाद यही voltage हम देखेंगे तो secondary power में चला गया 幾endry power कौन सा है हमारा PM660 अब यह जो IC है, light IC भी यही है, graphic IC भी यही है, audio IC भी यही है और flash light के लिए भी जो काम करती है IC, यही है किते काम है इस से? audio IC भी यही है, light IC भी यही है, graphic IC भी यही है, flash touch light के लिए भी यही है इसी काम कर रही है, और secondary power का भी यही काम कर रही है तो secondary power से जो voltages generated हो रहे हैं, VDD core का voltage generated होगा, B.O.V lower LDO generated होगा, memory की supply बनेगी और RAM की supply बनेगी, लेकिन ये बनेगी कब सबसे पहले very very important हमारा B.O.V का supply, कौन सा? B.O.V का supply बनेगा, एक तो वापस इसी में जाएगा, ताकि ये सब supply हैं बनाना है न? उसके बाद ये ही voltage किदर आगया हमारे, main power AC में, किदर? main power AC में आने के बाद इस IC को trigger मिल लिया, चलो भाई, तुम आप काम करो, हमारे को तो मिल गया VPH, VPH जेनर्ड हुआ, उसके बाद इसको मिल गया, तो इने बोलेगी, भाई साब हमारे को VPH मिल गया, किस से थरो बुली हो? B.O.V की supply, buck और boost supply, मिलने के बाद ये IC हमारे, अपने voltages बनाना स्टार्ट करेगी, क्या क्या बनाएगी? एक बनाएगी lower radio, जिसमें 1.3 का voltage, दूसरा बनाएगी higher radio, जिसमें कितना voltage? 2.0 वेरी गुड, कितना voltage? 2.0 इसके बाद आवा, ये voltages तो हमारे off ही रहेंगे, modem का supply, APC0, APC1, टोटल 4 coil यूज करा यहां पर, 4 buck coil, APC1 में 2 coil हैं, और APC0 में, और modem में, ये voltages कब बनते हैं, आपको सब को पता हैं, ठीक हैं, चलो, इसके बाद, यहां से एक supply निकलेगा, power on का supply किसको जाएगा? 2nd power, उसके अलाबा एक और एक supply आया, क्या नाम से? 410 किसके नाम से? कितना voltage? 1.8 उसके बाद, यह ICB अपने जनरेट करना शुरू करेगी, क्या क्या बनाएगी सबसे पहले, lower L.O. lower L.O. बनाकर, V-REG 2 वाले सक्षन में देगी, कितना voltage? 1.3 1.3 का voltage, इसके बाद, VDD core की supply बनाएगी, कितना? 0.9 memory? 0.9 यह सब होने के बाद, यहाँ से, इसके भी secondary L.O. निकलेंगे, और यहाँ से, जो main हमारी main power AC ही है, इससे एक supply, बहुत important supply है, क्या नाम है उसका? V-REG L13, कितना है? और जो हम 8937 में देखे थे, V-REG L5 था, वो क्या था? जो के हमारी 1.8 की supply है, जो ideal point पे भी चेक करते हैं, आप, EMC में भी जाता, VCCQ के नाम से, बहुत सारे जगा पे जाएगा, यह supply हैं, इतने जहाँ पे बनने ही चाहिए, इन दोनों को बादशित करने के लिए, communication करने के लिए, CPU के साथ, जो line हो का नाम रख लिए, line का नाम क् SPMI clock, SPMI data, system power management interface, दोनों line, ताके reset कराना होता है, CPU को जैसे charger लगता ना, CPU को जगाना है, सोते रहता, CPU, mobile बंद रहता ना, CPU क्या करना है, अब इनुस हो रहे हैं, तो इनको जगाने के लिए क्लाना पड़ेगा, किलाना पड़ेगा, समझ रहे, I2C जो protocol है, उससे इतने भी slave से light IC, charging IC, सबसे क्या करेगा वो, communicate करेगा, और सबको काम करने के लिए लगाए हो, मतलब वो slave address भेज़ेगा, data भेज़ेगा, काम करने के लिए, data की line से, ठीक है, clock भेज़ेगा पहले, उसके बाद data भेज़ेगा, फिर IC काम कर रही है, तो data return CP को भेज़ेगी, बहुले कि ठीक ह सब हम काम पे लग चुके हैं, ठीक है, तो यह यहाँ पे होता है, इतना होने के बाद, दोनों section जब सारे सही रहते हैं हमारे, ठीक है, सारे voltages बन रहे हैं, तो power IC हमारी, यह photo तो ले लिए जैना आप लोग, तो power IC इसको हटा रहा हूँ है, हटा दू, ठीक है, यह रहता है मे सब्सक्राइब है, सिगनल पे जाएगी, कौन सा हमारा power on reset का, कौन सा, फिर CPU से एक सिगनल वापस मिलेगा अपने को, उसका नाम क्या है, PS hold क्या है, इस से पहले हमारा sleep clock और basement clock, क्या क्या निकलेगा यहाँ से, sleep clock, SLP CLK, किता था, 32.768 kHz, एक और निकलेगा यहाँ से, 19.2 mhz, ठीक है, यह हमारा CPU को मिल जाएगा, CPU को जो मिलेगा voltage, 1.8 kHz, और PS hold भी कितना मिलेगा, यह मिल रहा है, मतलब सारे का सारे voltages क्या होना है, हमारे, stable होना है, और इस condition में आपका CPU driver भी बनाएगा, port भी बनाएगा, क्या बनाएगा, port, port क् Qualcomm 9008, HSB, USB इस तरह से बनता ना, 9008 का आप device manager में port चेक कर लेना, आपका port भी बन जाएगा, DC पे switching चेक कर लेना, DC पे switching आजाएगी, उसके बाद आपको MMC लगाना है इसमें, तो इतना आपने को power section में देखना है, इसके अलावाद जो हमारा crystal है, यहाँ से निकलेगा RF clock, क् 19.2 MHz, दूसरा निकलेगा WCN clock, तीसरा निकलेगा BB clock, क्या है निकलेगा, और चौता CPU के लिए MSM clock, टोटल यह सारे क्या बनने है, clock बनने है, कब बनेगे यह, जब CPU से दोनों में और लाइन कनेक्ट रहीगी, दोनों के साथ, SPMI, clock और SPMI, दोनों, यह हमारा होगया CPU, यह होगया हमारा main power AC, क्या होगया, यह वर्क अप कराएने, इसको क्या दिया अपन पहले है, VPH, VPS तो यह खुद बना लेगा अपने लिए, और इसको पहले देना पड़ेगा, क्या, VBUS, password, क्या दिया है, यह आया charging से, यह तो खुद बना ली, और यहां से फिर निकलेगा हमारा battery को mobile का on करने के लिए, इसका नाम क्या है, VBUS, तो यह सारे सप्लेयां इस तरह से बनना है, इसके लावा RAM के लिए भी हम देखे, memory के लिए भी देखे, वो सारे बनना है, तो यह last में हमको जो देखना है voltage PS hold का supply ठेक करना है, 1.8 का, तब जागर के आपका सारा का सारा सही रहेगा, और यह सब तो जो है आपका Wi-Fi के लिए है, तो Wi-Fi के लिए नहीं भी गया, तो ख़़ी बदने Wi-Fi काम नहीं करेगा, लेकिन हमारा MSM clock बनना चाहिए CPU के लिए, समझे बेजबन के लिए नहीं के लिए बेजबन नहीं दिखेगा, लेकिन mobile on करने के लिए जो जो requirement है, सारा मैं आपको बता जिया, यह सारी चीज होने चाहिए, यह सारे voltages stable रहना है, याद रखो, ना कम होना ना उपर होना, मतलब fluctuate नहीं मानना है, fluctuate मारा मतलब दोनों में problem है, दोनों में से किसी एक में क्या है, problem है, fluctuate नहीं होना, stable रहना ह सकते है, समझ रहे, अलग से भी क्या देके देख सकते है, voltage देकर रहे, 1.8 का voltage देकर चिक कर लेना, ठीक है, ले लो फोटू, डबल पावर समझ में आ रहा, concept आपको, कल सिंगल पड़े थे, उसके बाद आप डबल पावर पड़ रहे हो, समझ रहे, ज्यादा रिफरेंस नह रहेगा, बाखी काम तो सेमी रहेगा, दोनों पावर रहो, या तीन पावर रहो, ठीक है, ड्रॉ कर लिए सब लो, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक यू बरी मच्छ